श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। सेमरी हरचंद नर्मदापुरम में चल रही माँ नर्मदा श्री महापुराण कथा के अंतर्गत पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने ये विशेष उपाय बताया है, जो कि पितृदोष, कालसर्प दोष और वास्तु दोष के लिए है। आपको एक कलश जल लेना है, जो कि आपको अपने घर के ही किचन का जो पात्र होता है, परिंदा होता है, मटका होता है, आप जो भी पात्र में पानी भर के रखते हैं उसमें से आपको एक लोटा जल लेना है। इससे पितृदोष का निवारण होता है। और वो जल कलश को लेकर जब आप अपने घर से होते हुए बाहर निकलते हो तो घर का वास्तु दोष का निवारण हो जाता है। और इसे ले जाकर जब आप शिवलिंग पर अर्पित कर देते हो तो काल सर्प दोष के साथ साथ वास्तु दोष और पितृदोष का भी निवारण हो जाता है। पितरों के स्थान में से पानी लेकर जाकर शंकर भगवान को चढ़ाना अर्पित कर देते हैं तो तीनों दोष स्वतः समाप्त हो जाते हैं। इसलिए आप हमेशा अपने घर के किचन के जल या मटके का जल ही उपयोग करें। जब भी आप एक लोटा जल लेकर जाएं तो अपने घर के ही पानी से आप शिवलिंग पर जल अर्पित करें।